नमस्कार दोस्तों, मैं संदीप, स्वागत है आप सभी का आपके अपने ही चैनल success2u पर। दोस्तों आज की इस वीडियो के अंतर्गत हम बात करेंगे पॉलिटिकल साइंस से जुड़े बहुत ही टॉप लेवल के या फिर आप कह सकते हैं बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न के बारे में। ये वीडियो पॉलिटिकल साइंस यानी कि राजनीति शास्त्र जिन भी छात्रों की परीक्षा है या फिर होनी है, जिनका भी सब्जेक्ट है, उनके लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। जो भी हमारे BA 3rd semester के छात्र हैं, जिनको आने वाले दिनों में 2022 और 23 के सेशन में परीक्षा देनी है पॉलिटिकल साइंस यानी कि राजनीति शास्त्र की। आप लोग ऐसे भी कह सकते हैं BA first year 3rd semester, लेकिन वो चीज़ गलत हो जाएगी क्योंकि फर्स्ट ईयर में दो ही सेमेस्टर थे, फर्स्ट सेमेस्टर और सेकेंड सेमेस्टर। आपने दोनों का पेपर दे दिया है, आप दोनों को पेपर देने के बाद आप BA 2nd year में जाते हैं, जहां पर कहा जाएगा BA 2nd year में आप थर्ड सेमेस्टर की परीक्षा देंगे, उसके बाद फोर्थ सेमेस्टर की परीक्षा देंगे तो आपका सेकेंड ईयर क्लियर हो जाएगा। फिर आप थर्ड ईयर में जाएंगे, थर्ड ईयर में आप, अ, फिफ्थ सेमेस्टर की परीक्षा देंगे, फिर सिक्स्थ सेमेस्टर की परीक्षा देंगे। ऐसे सिस्टम है, ठीक है। तो मैं आपकी जानकारी के लिए बता दिया हूँ, फिलहाल आप लोग अपने जानकार हैं, आप लोग समझते हैं BA 3rd semester की परीक्षा जिनकी ये उनके लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है। ये जो सारे प्रश्न हैं ये मैंने आप सभी के लिए तैयार किए हैं, नई शिक्षा नीति पे आधारित हैं और आपकी परीक्षा में गारंटी के साथ पूछे ही पूछे जाएंगे। ये आपको आगे पता खुद ही चल जाएगा। मैं विश्वास के साथ आपको, आ, विश्वास दिला रहा हूँ कि ये प्रश्न आप पढ़ लेंगे तो आपके परीक्षा में, ए, कम से कम 30 नंबर 100% डन होने वाले हैं, ठीक है। एक एक क्वेश्चन मैंने छांट के फिल्टर करके आप सभी के लिए तैयार किया है। पहला प्रश्न यह है, ये सारे प्रश्न आपके राजनीति शास्त्र के हैं, जहां पर परीक्षाएं लिखित होने वाली हैं वहां के लिए। इन सभी प्रश्न का जो उत्तर है वो आप सभी को तैयार करना है, क्योंकि आप सभी के बहुत सारे कमेंट आ रहे थे कि सर इंपॉर्टेंट प्रश्न बता दीजिए, आंसर हम ढूंढ के सीरीज से, क्वेश्चन बैंक से, इंटरनेट से पढ़ना प्रारंभ कर दें। तो हमने सोचा आप सभी के लिए वीडियो बना दिया जाए और आपको इंपॉर्टेंट प्रश्न बता दिया जाए, जिससे आप लोग अपनी तैयारी जारी रखें, कंटिन्यू रखें, ठीक है। तो पहला प्रश्न है कि लोकतंत्र की परिभाषा दीजिए या फिर परिभाषा बताइए। प्रश्न कई प्रकार के बन सकते हैं, बस आपको सेंटेंस पे ध्यान देना है कि क्वेश्चन क्या कह रहा है, ठीक है। प्रश्न ये भी हो सकता है कि लोकतंत्र या फिर प्रजातंत्र की परिभाषा दीजिए, तो वहाँ पर आपको कुछ इस प्रकार लिखना है। आंसर मैं आपको थोड़ा शॉर्ट में बता दे रहा हूँ, उसका आंसर आपको किस प्रकार लिखना है। लोकतंत्र की परिभाषा, ये प्रश्न आपके अति लघुत्तरीय, लघुत्तरीय किसी में पूछा जा सकता है, ठीक है। अति लघुत्तरीय में आया तो आपको इसका जो उत्तर है वो 100 शब्दों में देना पड़ेगा। अगर यही अगर आपके लघुत्तरीय में आया तो कम से कम 200 शब्दों में, 250 शब्दों में आंसर देना होगा। अगर आपका विस्तृत में आया तो कम से कम 500 शब्दों में देना होगा, ठीक है। ये अलग-अलग यूनिवर्सिटियों में अलग-अलग रूल हो सकते हैं। जब आपको क्वेश्चन पेपर मिलेगा तो वहाँ पर लिखा रहेगा कि इतने शब्दों में इसका उत्तर देना है, इस बात को भी ध्यान रखेंगे आप सभी, ठीक है।
तो इसका उत्तर लिखना है कि लोकतंत्र है जो है, ठीक है, वह वह शासन है। ध्यान दीजिएगा, लोकतंत्र जो है वह शासन है, ठीक है, जिसकी व्यवस्था को कहते हैं। ध्यान दीजिएगा, लोकतंत्र उस शासन व्यवस्था को कहते हैं जिसमें जनता स्वयं प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से अपने प्रतिनिधियों के द्वारा संपूर्ण जनता के हित को दृष्टि में रखकर शासन करती है, ठीक है। और यहीं पर इसकी जो परिभाषा है वो अलग-अलग, जो हमारे विद्वान हैं उनके अनुसार अलग-अलग है, जो हमारे राजनीतिज्ञ हैं उनके अनुसार अलग-अलग हैं। तो वहीं पर अमेरिका के तत्कालीन राष्ट्रपति अब्राहम लिंकन ने सौ अठारह सौ तिरसठ में, ठीक है, गेटिसबर्ग में दिए गए अपने भाषण में कहा कि लोकतंत्र शासन वह रूप है जिसमें जनता का, जनता के द्वारा और जनता के लिए शासन हो, उसी को हम लोकतंत्र या फिर प्रजातंत्र कहते हैं। ध्यान दीजिएगा, आपको सिंपल सी परिभाषा, हालाँकि डिस्क्राइब करके लिखने के लिए आ जाए तो बहुत कुछ है, लेकिन अगर आपको सिंपल भाषा में लिखना हो तो लोकतंत्र शासन का वह रूप है, लोकतंत्र शासन का वह रूप है जिसमें जनता का, जनता के, जनता का, जनता के द्वारा और जनता के लिए शासन हो, उसे ही हम लोकतंत्र कहेंगे। समझ में आ गया? ये तो परिभाषा आपको बहुत ही इजीली समझ में आ जाए। फिलहाल आपका इसका उत्तर जो है अपने क्वेश्चन बैंक इंटरनेट सीरीज में उपलब्ध है, वहाँ से भी पढ़ सकते हैं, ठीक है। दो नंबर क्वेश्चन है कि प्रत्यक्ष प्रजातंत्र और अप्रत्यक्ष प्रजातंत्र क्या है, इन दोनों की परिभाषा दीजिए, या फिर प्रश्न आ सकता है कि प्रजा प्रत्यक्ष प्रजातंत्र की परिभाषा दीजिए, हो सकता है कि आ जाए अप्रत्यक्ष, या फिर आ जाए कि दोनों में अंतर बताइए। लेकिन दोनों क्वेश्चनों को मैंने एक में कर दिया है क्योंकि दोनों सिमिलर हैं और परीक्षा में आएंगे तो आपको ज़्यादा जरा सा भी समस्या नहीं होगी दोनों का आंसर देने में, ठीक है। तो प्रत्यक्ष प्रजातंत्र की विशेषताएं भी आ सकता है, ठीक है, और अप्रत्यक्ष प्रजातंत्र की विशेषताएं, बहुत सारे प्रश्न बन सकते हैं, तो आपको इनको भी तैयार करना है। ये सारे हाई लेवल के प्रश्न हैं, इनका आंसर थोड़ा लॉन्ग है, अगर हम आपको बताएंगे तो शायद वीडियो लंबी हो जाएगी, लेकिन अगर आप लोग कमेंट करेंगे तो हम आपको क्वेश्चन के साथ आंसर भी प्रोवाइड करने की पूरी कोशिश करेंगे। लेकिन आज की इस वीडियो में क्वेश्चन क्वेश्चन आप इंपॉर्टेंट जो महत्वपूर्ण है वो देख लीजिए, ठीक है। दो हो गए। अगला प्रश्न है तीन नंबर कि सांप्रदायिकता का अर्थ आपको पढ़ना है कि सांप्रदायिकता किसे कहते हैं या सिर्फ सांप्रदायिकता का अर्थ बताइए। अगर सिंपल भाषा में अगर हम आपको बताएं सांप्रदायिकता के बारे में, कि सांप्रदायिकता धार्मिक एकता पर आधारित वह वर्गीय भावना है जिसका वास्तविक जो मुख्य वास्तविक उद्देश्य या फिर मुख्य उद्देश्य उस वर्ग विशेष के लिए राजनीतिक शक्ति और अधिकारों को प्राप्त करना है। वह वस्तुतः गुट मानसिकता है जो स्वयं को किसी धार्मिक संप्रदाय के ऊपर आधारित करती है, लेकिन उसका उद्देश्य जो है राजनीतिक शक्ति जो है, पावर है एवं संरक्षण प्राप्त करना होता है। तो इस प्रकार आपको सांप्रदायिकता का अर्थ पढ़ लेना। फिलहाल ये महत्वपूर्ण प्रश्न है, इसको आपको तैयार करना है, ये आपके ऊपर डिपेंड है आप कैसे तैयार करते हैं, कैसे पढ़ते हैं, ध्यान रखेंगे, ठीक है। हाई लेवल का प्रश्न है। अगला प्रश्न है कि राजनीतिक दल की परिभाषा दीजिए। अब भाई राजनीतिक दल क्या होता है इसके बारे में परिभाषा आपको देना है, ठीक है। तो ये भी हाई लेवल का प्रश्न है आपकी परीक्षा के लिए, इसको भी आपको प्रिपेयर करना है परीक्षा में, ठीक है, क्योंकि परीक्षा में ये सारे प्रश्न आने की पूरी की पूरी संभावना जताई जा रही है, उसी के हिसाब से मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। अगला प्रश्न है कि पंचायती राज व्यवस्था पर गठित समितियां के बारे में लिखिए। यानी कि कुल मिला के इस प्रश्न का मतलब आपको मैं फिर से समझा दे रहा हूँ कि जो पंचायती, ध्यान दीजिएगा, जो पंचायती राज व्यवस्था होती है उसको गठित करने के लिए, ठीक है, समितियों की आवश्यकता पड़ती है। गठित समितियों के बारे में आप लोग जो समितियां गठित की जाती हैं उनके बारे में आपको लिखना है, ठीक है। ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है आपकी परीक्षा के लिए, तो इसको भी आप लोग को प्रिपेयर करना है, ठीक है, इसका भी उत्तर। ओके, तो चलिए अगला प्रश्न आप लोगों की समझते हैं कि ग्राम पंचायतों में महिलाओं को आरक्षण। देखिए मैं आपको जानकारी के लिए बता दे रहा हूँ कि इस बार राष्ट्रीय नई शिक्षा नीति आप सभी को मालूम कि कब से लागू है, तो जो हर बार जो प्रश्न क्वेश्चन आप लोगों के आएंगे वो थोड़ा लेटेस्ट आएंगे, यानी कि जिस हिसाब से ज़माना चल रहा है उस हिसाब से आएंगे। तो आपको मैं बता दूं कि जो महिलाओं को लेकर है वो काफ़ी सरकार जो है वो महिलाओं पर काफ़ी ज़्यादा ध्यान दे रही है, ठीक है, लेटेस्ट में इस समय। तो उस कहीं ना कहीं अगर आपके सब्जेक्ट में महिलाओं से जुड़ा कोई चैप्टर है तो वहाँ पर महिलाओं से जुड़े काफ़ी ज़्यादा प्रश्न पूछे जा रहे हैं, तो इस बात को आप लोग ध्यान में रखेंगे, ठीक है। तो इस प्रश्न का आपको ज़रूर से ज़रूर तैयार करना है कि जो ग्राम पंचायतों में महिलाओं को जो आरक्षण है उसके बारे में आपको पढ़ना है, ठीक है। बहुत ही हाई लेवल का और जनरली प्रश्न है और आपको इसको तैयार भी करना है। आपकी परीक्षा में ये प्रश्न इस बार आने की पूरी की पूरी संभावना जताई जा रही है, ठीक है। इसका उत्तर आप लोगों को आपके क्वेश्चन बैंक सीरीज में अवेलेबल है, उपलब्ध है, आप वहां से इसका उत्तर पढ़ लीजिएगा। बहुत ही हाई लेवल का प्रश्न है, ठीक है। अगर आप इसका उत्तर कहें तो हम थोड़ा आपको एक्सप्लेन कर दें। फिलहाल चलिए हम आप क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है तो इसका आंसर जो है वो हम आपको एक्सप्लेन कर देंगे कि ग्राम पंचायतों में महिलाओं को आरक्षण के बारे में, ठीक है।
ध्यान देना है, लिखना है आपको कि तिहत्तरवें, ध्यान दीजिएगा, तिहत्तरवें संवैधानिक संशोधन के द्वारा भारतीय संविधान में ग्यारहवीं अनुसूची जोड़ी गई। ध्यान दीजिएगा, तिहत्तरवें संवैधानिक संशोधन के द्वारा जब तिहत्तरवां संशोधन किया गया, ठीक है, उसमें संविधान में जो ग्यारहवीं अनुसूची जोड़ी गई थी, इसके द्वारा ग्राम पंचायतों को संवैधानिक दर्जा दिया गया। क्या दिया गया? ग्राम पंचायतों को संवैधानिक दर्जा दिया गया। ग्राम पंचायतों का चुनाव कार्यकाल समाप्त होने के पूर्व कराया जाना अनिवार्य कर दिया गया। यह चुनाव राज्य निर्वाचन आयोग द्वारा कराया जाता है। नए पंचायती राज व्यवस्था के अंतर्गत ग्राम पंचायतों के निर्वाचन में अनुसूचित जात, जनजात, पिछड़े वर्ग एवं महिलाओं के लिए आरक्षण की व्यवस्था की गई है। सभी वर्गों के लिए निर्धारित स्थानों में से उस वर्ग की महिलाओं के लिए एक तिहाई स्थान आरक्षित किया गया है। अनुसूचित जात के लिए जो स्थान आरक्षित है उसमें से एक तिहाई स्थान अनुसूचित जात की महिलाओं के लिए सुरक्षित किया गया है। इसी प्रकार पिछड़े वर्ग एवं सामान्य वर्ग के महिलाओं के लिए भी आरक्षण का प्रावधान महिला सशक्तिकरण की दिशा में यह सराहनीय कार्य माना जा रहा है। तो आप लोग समझ गए होंगे और फिर आज इसका आंसर आप लोग पढ़ ही लेंगे लाइव खुद आँखों से देखकर इंटरनेट पे, तो आपको और भी समझ में आ जाएगा। ठीक है, अगला प्रश्न है कि स्त्री पुरुष में अधिकारों को लेकर क्या अंतर किया गया है, वो आपको बताना है। क्या अंतर है ये आपको डिस्क्राइब करके लिखना है। स्त्री और पुरुष में जो अधिकार हैं उसको लेकर क्या बदलाव है, यानी कि पुरुष के क्या अधिकार हैं और स्त्री के क्या अधिकार हैं, ये आपको लिखना होगा आपकी परीक्षा में प्रश्न आएगा तो। ठीक है, इसको भी तैयार करना है। अगला प्रश्न है कि महिलाओं के योगदान पर प्रकाश डालिए, यानी कि महिलाओं का योगदान किस प्रकार रहा है राजनीतिक क्षेत्र में या फिर ग्राम पंचायतों के क्षेत्र में या फिर जो आपका सोशल चल रहा है उसके क्षेत्र में। यह प्रश्न आपके सोशोलॉजी में भी आ सकता है, राजनीति में भी आ सकता है और कहीं ना कहीं हिस्ट्री में भी पूछा जा सकता है। ठीक है, तो ये ऐसा प्रश्न है कि ये सभी तरह के विज्ञानों में पूछा जा सकता है, तो इस बात को ध्यान रखेंगे। महिलाओं के योगदान पर प्रकाश डालिए, महिलाओं का क्या योगदान रहा है। ठीक है, अगला प्रश्न है कि अल्पसंख्यक कौन है, स्पष्ट कीजिए। बहुत ही जनरली और कॉमन सा प्रश्न है, अल्पसंख्यक से जुड़ा प्रश्न आप तैयार कर लीजिएगा। ये प्रश्न आपके अति लघु उत्तरीय, लघु उत्तरीय, विस्तृत उत्तरीय किसी न किसी में पूछा जाएगा, हंड्रेड परसेंट गारंटी है। ये प्रश्न अगर आप तैयार कर लेंगे तो आपके कम से कम, मैं आपको बता रहा हूँ, तो आठ नंबर कहीं नहीं जाने वाले हैं, कम से कम आठ नंबर आपको मिल जाएंगे इस प्रश्न को तैयार करने से। ठीक है, तो इसको अभी से पढ़ लीजिएगा, तैयार कर लीजिएगा, काफ़ी हेल्प करेगा आपको ये क्वेश्चन।
अगला प्रश्न है कि भारत में दल परिवर्तन के मूल कारण बताइए। भारत में जो दल परिवर्तन यानी कि जो आप लोग देखते नहीं पार्टियां चेंज कर लेते हैं लोग, उसका क्या मुख्य कारण है? दल बदलू जिसको आप लोग कहते नहीं जब इलेक्शन नज़दीक आता है, तो भारत में जो दल परिवर्तन होता है उसका क्या कारण है उसके बारे में आपको पढ़ लेना है और किस वजह से दल बदल देते हैं लोग, ये सारी चीज़ें आपको पढ़ना है, ठीक है। तो ये जो दस प्रश्न हैं मैंने अपने नॉलेज के हिसाब से और कई सालों के मॉडल पेपर के हिसाब से और नई शिक्षा नीति के आधार पर मैंने तैयार किए हैं और आई होप आपको ये वीडियो भी अच्छी लगी होगी और सारे क्वेश्चन भी आपको इंपॉर्टेंट लगे होंगे। इन दस प्रश्नों में से आपकी परीक्षा में चार, तीन, चार प्रश्न, तीन प्रश्न तो गारंटी के साथ आएंगे। तीन प्रश्न आने का मतलब आप लोग समझ रहे हैं कम से कम आपके पच्चीस से तीस नंबर क्लियर हो जाएंगे। कम से कम मैं आपको बता रहा हूँ कि तीस, तीन क्वेश्चन तो आएंगे, हालांकि आएंगे तो ज़्यादा, लेकिन तीन की तो मैं गारंटी ले रहा हूँ कि इसमें से तीन प्रश्न अगर आप सारे तैयार कर लेंगे तो आपके पच्चीस से तीस नंबर कहीं नहीं जाने वाले। देख लीजिए आप लोग, तो तैयार करना प्रारंभ कर दीजिए, आंसर सारे क्वेश्चन को पढ़ लीजिए। हम जल्द से जल्द आप सभी लोगों के समस्त और भी क्वेश्चन और आंसर सहित आने वाले हैं, लेकिन उसके लिए आप कमेंट में बताइए कि आपको आंसर चाहिए या नहीं। Telegram और व्हाट्सएप का लिंक भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ही ज्वाइन हो सकते हैं। वेबसाइट पर भी विजिट कर लीजिए, वहाँ पर भी आपको फ्री में बहुत सारी स्टडी मटेरियल अवेलेबल है, जिसका नाम है question paper dot com. Link video के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। मिलते हैं एक और नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।